हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, जैसा आप सभी को पता है कि One Rank One Pension का कैबिनेट से अप्रूवल मिल गया है, वो टेबल जारी हो गई है, लेकिन उस टेबल के बाद में बहुत सारे सवाल ऐसे हैं जो उठ रहे हैं। आखिर एरियर जो है कितनी किस्तों में मिलेगा, सुप्रीम कोर्ट का जो आदेश था वो क्या था, और सबसे बड़ी बात है जो बात यहाँ पर की जा रही है, जो 2015 का लेटर है उससे रिलेटेड, और उसमें बहुत सारे कुछ आर्मी रूल्स दिखाए गए हैं, उसके बारे में इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं कि किस किस को इस जो है OROP का बेनिफिट मिलेगा और क्या कौन-कौन ऐसे हैं जो इसके दायरे से बाहर रहेंगे। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, सबसे पहले जो हम बात करेंगे, ये कुछ लेटर्स हैं जिनके बारे में मेनली हम डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए, ये लेटर आपके सामने है। ये लेटर है 7 नवंबर 2015 का, department of exservicemen welfare की तरफ से, One Rank One Pension to the Defence Forces Personnel. तो देखिए, जो इसका तीसरा पॉइंट है सैलेंट फीचर, इसमें आप देखेंगे तो उसके बाद में जो फोर्थ पॉइंट है, फोर्थ पॉइंट में आपका पॉइंट कुछ है, Personnel who opt to get discharge henceforth on their own request, यानी अगर अपनी ओन रिक्वेस्ट पर डिस्चार्ज लेते हैं अंडर रूल, आपके सामने कुछ रूल्स लिखे गए हैं 13 ब्रैकेट 3 1 ब्रैकेट 1 ब्रैकेट बी, उसके बाद अगर आप देखें 13 3 1 और 4 और रूल 16 बी ऑफ आर्मी रूल 1954 और इक्विवेलेंट नेवी और air force rules will not be entitled to the benefits of OROP। यानी जो ये जो रूल्स हैं इस रूल्स में फॉलो करते हैं। अब आप पूछेंगे कि ये रूल्स कैसे पता चलेगा? जो आपको डिस्चार्ज बुक मिली होगी उसमें जो पार्ट 4 होगा जिसमें आपके पार्टिकुलर्स होंगे, उसमें आपको बाकायदा ये लिखा होगा कि आपको जो डिस्चार्ज है अंडर किस रूल के तहत दिया गया है, तो उसमें 13 3 कॉमन होगा और उसके बाद में 1 2 3 4 जो भी लिखा होगा वो यहाँ पर मेंशन करेंगे। तो आप डिस्चार्ज बुक के पार्ट 4 से इसको चेक कर सकते हैं। उसके बाद में ये जो है इनका क्या मतलब है, एयर आर्मी रूल्स जो है उसके बारे में भी हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। उसके बाद में देखिए 6 जून 2017 को यहाँ पर एक अमेंडमेंट आता है कि ये जो आपने पढ़ा अभी 13 3 1 1 बी और 13 3 1 4, इसमें आप ऐसे पढ़िए, यानी एक यहाँ पर रूल्स जो है और जोड़ दिया गया 13 3 2 1 बी। अब ये क्या है, ये सारी चीज़ें आपको जानने के लिए आर्मी रूल्स पर जाना पड़ेगा। तो देखिए, हम आर्मी रूल्स 1954 यहाँ पर आपके सामने लेकर आ चुके हैं। जो 13 है वो क्या कहता है, authorities empowered to authorise discharge के लिए है। तो जो आपने देखा था वहाँ पर 13 3, तो देखिए ये जो पूरा का पूरा है ये 13 3 आ चुके हैं हम 13 के 3 में, उसमें जो है वन वन ए वो है जूनियर कमीशनड ऑफिसर्स के लिए। On completion of the period of service और tenure specified in the regulations for his rank और appointment or on reaching the age limit whichever is earlier unless retained on the active list for further specified period with sanction to the Chief of Army Staff on the becoming eligible for release under the regulations. तो यानी ये आपकी जो डिस्चार्ज बुक है उसमें लिखा मिल जाएगा कि आपको किस आर्मी रूल्स के तहत डिस्चार्ज किया गया है या आपको डिस्चार्ज जो है किस रूल के तहत मिला है। देखिए जो उसमें सेकंड था वो था देखिए यहाँ पर 13 3 2 1 ए, तो वो आप देखेंगे वो वारंट ऑफिसर के लिए, वारंट ऑफिसर यानी जो एयरफोर्स में इक्विवेलेंट टू आपके सूबेदार रैंक होते हैं, ये उनके लिए है। सेम यहाँ पर लाइंस है जो आपके लिखी गई, on completion of the period of service और tenure specified in the regulations for this rank और अपॉइंटमेंट और on reaching the age limit whichever is earlier unless retained on the active list for a further specified period within the section of the brigade or sub area commander or on becoming eligible to release under the regulations. और देखिए जो तीसरी लाइन थी वो तीसरी लाइन थी जो बाद में ऐड किया गया 13 3 3 4, ये 3 3 4 आप देख सकते हैं, at his own request before fulfilling the conditions of his enrolment, यानी जो उसकी एनरोलमेंट की कंडीशन थी, मान लीजिए किसी एनरोलमेंट की कंडीशन थी 20 इयर्स, अगर उससे पहले उसने अपनी मर्जी से डिस्चार्ज लिया है तो उसको भी OROP का बेनिफिट नहीं मिलेगा। यहाँ पर आप आपने आपसे चेक कर सकते हैं। और उसके बाद में था या तो ये Army Rule 16B क्या कहता है, the retirement of an officer at his own request before he becomes liable to retirement under rule 16A shall require the sanction of the central government, यानी उसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट की रिक्वायरमेंट की पड़ेगी। All officers whose request to retire is granted may before he is retired apply to the central government may as its discretion grant such withdrawal of his application, यानी उससे पहले वो अपनी विड्रॉल कर सकते हैं। देखिए सेम वही लेटर है जो हमने सबसे पहले देखा था 2000, जिसमें 7 नवंबर 15 की बात थी और उसके बाद हमने 17 का पढ़ा। अगर उसके अमेंडमेंट देखिए तो जो उसमें एक्स्ट्रा आया वो क्या आया, सेम चीज़ है, सब्जेक्ट आपका One Rank One Pension, ये 3 फरवरी 2016 का लेटर है। इसमें आप देखेंगे तो इसमें आपको मिलेगा एप्लीकेबिलिटी, यानी किस किस को ये बेनिफिट मिलेगा। तो the provision of this letter shall be applicable to all personnel, family pensioners who had been retired, discharged, invalid out from service, died in service और after retirement in the rank of commissioned officers, honorary commissioned officers, JCOs, OR and non-combatant NCs of Army, Navy and Air Force, DSC Defense Security Corps, Territorial Army and ex-state forces and are in receipt of pension, family pension as on 1 जुलाई 2014। यानी ये जो था आपको OROP 1 के टाइम पे बताया गया था कि इन इन कंडीशन में आपको यहाँ पर ये मिलने वाला है। तो देखिए जो जो आपकी तीन कंडीशन हैं आप अपनी डिस्चार्ज बुक में आराम से चेक कर सकते हैं कि क्या लिखा हुआ है। उस डिस्चार्ज बुक के आधार पे आपको चल जाएगा पता कि आप उन तीन रूल्स में तो नहीं आ रहे हैं जो यहाँ पर दिया है कि उनको नहीं मिलेगा। अगर उन रूल्स में नहीं है तो आप सभी को, अगर आप डिसेबिलिटी पेंशन लेके आए हैं, मेडिकल पेंशन लेके आए हैं, तो आपको देखिए सबको ये बेनिफिट मिलने वाला है, इसमें चिंता की कोई बात नहीं है। देखिए जैसे मैंने आपको बताया कि ये बात की जा रही है कि ये पैसा जो है 4 किस्तों में, वो भी six year, six monthly 4 किस्त में आपको ये मिलेगा, यानी 2 साल ये पैसा आपको मिलने में लग जाएगा। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने देखिए मार्च 2022 में ये कहा था कि 1 जुलाई 2019 से ये मिलना चाहिए, जो ऑलरेडी गवर्नमेंट ने मान दिया जो रिफिक्सेशन पीरियड है, लेकिन उन्होंने बोला कि जो भी एरियर्स है वो कंप्यूट किया जाना चाहिए and paid over within the 3 months, यानी 3 महीने के अंदर ये उनके खातों में पहुंच जाना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर एक पॉइंट ऐसा है, अभी जब 2 जनवरी 2023 को सुप्रीम कोर्ट वापस बैठेगी, उसके सामने ये डिसीजन जाएगा, तो देखिए वहाँ पर इसके आने के पूरे चांसेस हैं कि आपको हो सकता है कि ये जो है एरियर एक साथ मिल जाए। लेकिन अभी तक गवर्नमेंट ने जो बोला है वो बोला है कि 4 किस्तों में मिलेगा, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जो पहली गाइडलाइंस है उसके आधार पर ये आपको एक किस्त में मिलना चाहिए। तो कोशिश की गई कि जो प्रीमैच्योर वाला पॉइंट था और जो डिस्चार्ज वाला पॉइंट था वो यहाँ पर क्लियर किया गया, और कितने किस्तों में मिलेगा ये 2 जनवरी के बाद ही एक्चुअल में आपको पता चल पाएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।